Hello Friends, Welcome to Kids Pride आज की इस वीडियो में हम division word problem discuss करेंगे इससे पहले हमने class 2 की division word problem discuss करी थी तो अगर आप class 3 में है और थोड़ी आपको difficulties हो रही है तो पहले आप class 2 का भी check कर सकते हैं क्योंकि उसमें थोड़े और easy questions है तो चलिए start करते हैं सबसे पहले हमें keywords पता होने चाहिए कि किन words के through हम sentence में पहचान सकते हैं जो भी हमारे पास question आया है जो भी बच्चे confused हो जाते हैं कि यह multiplication का question है या division का question है, addition का, subtraction का तो दीरे दीरे ही उन्हें practice के through पता चलता है बट कुछ words ऐसे होते हैं जिनको देख के हम directly पता लगा सकते हैं कि हमारा question division का है जैसे कि each तो अभी हम जैसे question करेंगे solution करेंगे उनका तो उसमें आप देखेंगे each word आएगा तो किस तरह से यह use होगा मैं आपको question में जब समझाऊंगे equally share divide dividend diviser remainder split and quotient तो यह सभी words हैं जो हमारे division word problem में use होते हैं इस type का कोई word अगर दिखता है तो उसमें हमें क्या करना होगा division करना होगा अब first question देखते हैं यहाँ पर divide 20 pencils into 4 packs of 4 how many packets will I make तो यहाँ पर सबसे पहले आप word देख सकते हैं divide तो divide हमारा keyword है जिसमें हमें division करना है तो simple ही question सबसे पहले हमने ही पता लगा लिया कि इसमें हमें करना क्या है division करना है total number हम देखते हैं किसी भी object के किसी भी person होगा या कोई भी object होगा तो total number सबसे पहले हम देखेंगे किसी चीज के कितने हैं तो total number of pencils हमारे पास हैं यहाँ पर 20 into packs of 4 यानि यह जो 20 पैंसिल है इन्हें 4-4 के packets में बनाया गया है तो मैंने यहां पर एक पैकेट ड्रॉ करा इसी तरह से गर आप सेकंड पैकेट ड्रॉ करते हैं तो उसमें फिर से फोर पैंसिल होंगी थर्ड पैकेट ड्रॉ करते हैं तो उसमें फिर से फोर पैंसिल होंगी तो इस तरह से हम पैकेट बना के भी चेक कर सकते हैं कि 4 प्लस 4 प्लस 4 कितने times में हम 4 प्लस कर रहे हैं 5 बार में हम 4 pencil बनाएंगे तो हमारा 5 packets बनेंगे but division की form में हम इसे किस तरह से करना है packets will I make 20 divided by 4 इसको आप इस तरह से भी लिख सकते हैं 20 divided by 4 ठीक है तो इसके लिए आपको 4 का table आना जरूर ही है अगर आपको tables अभी तक learn नहीं है तो table सबसे पहले आप learn करिए तभी आप division के questions कर पाएंगे तो 4 के table में आपको देखना है 20 किस times पर आता है 4, 5,020 तो 5 packets तो एक हमने यहाँ पर verbally करके देखा था कि अगर हम 4, 4 के packets बनाएंगे तो कितने packets बनेंगे तो हमने देखा 5 packets बनेंगे यहाँ पर भी हमने 4 pencil लिए यहाँ पर भी 4 pencil कर दी इस इतरह से 4th packet में 4 pencil 5th packet में 4 pencil तो इस तरह से हम बना सकते हैं बट यह बहुत ही lengthy process हो जाएगा और तो इसलिए हम क्या करेंगे यहाँ पर simple divide करेंगे और हमारा answer हो जाएगा यहाँ पर I will make 5 packets next question देखने अब Swerna wants to purchase 24 bars of soap if the bars of soap come in packs of 4 how many packs should Swerna buy तो इसमें सबसे पहले total number of bars कितने हैं हमारे ठीक है और एक packet में हमने कितने बार रखे हैं 4 तो जैसे हमने first question में कर रहा था कि यह find करने के लिए कि हमारे पास कितने packs बनेंगे हमें इस question में क्या करना होगा division करना होगा Swerna should buy 24 divide by 4 that means 6 packets उसको खरीदने होंगे तो answer क्या होगा हमारे यहाँ पर Swerna by 6 packs third question है हमारा यहाँ पर any road or bike for a total of 50 km in the past 10 days कोई एक लड़की है जिसका नाम एनी है उसने 50 km अपनी cycle bike ride करी है तो और कितना time उसे लगा है 10 दिन लगे है तो दो चीज़ पर यहाँ पर ध्यान देना है total distance कितनी है यहाँ पर 50 km 50 km total distance है और कितने दिन में करी है 10 days में ठीक है यह दो बाते यहाँ पर ध्यान रखनी हमे she rode the same distance every day वो daily same distance ही cover करती है how many kilometers did any bike each day मैंने आपको पहले भी पताया था कि keywords में हमारा each आ रहा है तो हम यहाँ पर क्या करेंगे divide करेंगे कि हर एक दिन वो कितनी bike ride करती है तो simple total distance दी हूई हमें 50 km number of days है हमारे पास 10 तो any bike each day कितना हो जाएगा 50 divided by 10 that means 5 km तो एक तरीका तो हमारा होता है divide करने का 50 divided by 10 करा है तो 10 once sorry 10 5000 50 तो 5 answer हो जाएगा otherwise आप इस तरह से भी divide कर सकते है कि 10 की table में 10 5s are 50 तो हमारे यहाँ पर 5 answer होगा तो किसी भी तरह से जो जिस भी तरह से आप करना चाहते हैं इस question में कर सकते हैं next question देखते हैं Lara get 60 new baseball cards if the cards come in packs of 6 how many packs of cards did Lara get अब देखें यहाँ पर बार बार packs first question में भी ता, second में भी इसमें भी एक ही तरह के question अगर बच्चे practice करते हैं तो उनको फिर थोड़ा learn हो जाता है mind में कि हाँ अगर इस तरह का question आ रहा है तो हमें उसमें divide करना है तो इस तरह से उनको practice करा ही जाती है जादा से जादा practice कराने के लिए कुछ questions अब जैसे इस question में 60 baseball cards दिया है और 6 packs दिया है तो इसमें आप change करके 50 new baseball cards और pack of 5 इस तरह से change करके दीजिए ताकि उनको जादा से जादा practice कर पाएं बच्चे तो अब इस question पे आ जाता है how many packs of cards did Lara get तो उसी तरह से करेंगे total cards अब आपा 60 है cards come in packs of 6 और packs of cards कितने हो जाएंगे 60 divided by 6 260 divided by 6 कितना होगा हमारा 10 और answer हमारा हो जाएगा Lara get 10 packs of cards ठीक है अब next question देखते है it takes two stamps to mail a package if Luna has 20 stamps how many packages can she mail तो एक package में आपके 2 stamps है और उसके पास कितने stamps है total 20 stamps है तो आपको total number of package बताना है कि कितने होंगे तो total stamps हमारे पास कितने है 20 number of stamps for each package to हर एक package में कितने stamps है 2 तो आप कितने हमारे पास total packets बन सकते है जो लूना को mail करने है तो 20 divided by 2 तो 2 के table में 20 कितने times पे आता है 10 times है तो तो टोटल यहां पर लूना के पास कितने packages बनेंगे 10 packages बनेंगे और teacher distribute 387 toffees equally अब यहां पर आप keyword देख सकते हैं क्या है equally तीचर के पास 387 toffees है जो उसे 9 children में equally distribute करनी है How many toffees does each child get हर एक बच्चे को each यह वाला word भी हमारा क्या है उसको ही show करता है कि हमें कुश्वर में division करना है जब ज़्यादा चीज़ें हमें दी होती है और किसी एक चीज़ के बारे में पूचा होता है तो वहाँ पर हम division करते हैं कि मेरे पास इतनी toffees हैं और मुझे हर एक बच्चे को equal toffees देनी है तो हर एक बच्चे के पास कितनी toffees आएंगी ठीक है तो total number of toffees 387 number of children 9 अब हमें इसको क्या करना है division करना है तो एक बार हम यहाँ पर division करके देख लेते हैं 387 तो सबसे पहले 9 का टेबल 9 4s are 36 और इसमें से हमारा remainder बचेगा 2 और 7 हम इसी as it is उतार लेंगे और 9 के टेबल में 27 आता है त्री टाइमस में 9 3s are 27 तो इस तरह से division करना आना जरूरी है तभी आप अपना answer find कर पाएंगे तो each child will get 387 divided by 9 that is 43 toffees तो हम answer में क्या लिख सकता है each child get 43 toffees the weight of 7 boxes is 364 kg find the weight of a box अभी इस question में भी आप देखेंगे 7 boxes का weight दिया हुआ है आपको और 1 box का weight उचा है यानि कम चीच कम चीच का आपसे यहां पर weight ऊचा है ठीक है कम quantity का A box यानि सिर्फ एक का यहां पर each box भी बोला जा सकता था उसका मतलब भी होता कि एक box का कितना weight है ठीक है तो each में और A में confuse नहीं होना है दोनों का मतलब एक ही है तो total number of boxes का weight हमारा 364 kg number of boxes है हमारे पास 7 weight of a box या weight of each box 364 divided by 7 52 kg यहां पर हमारा answer हो गयागा the weight of a box is 52 kg next question the product of two number is 648 if one number of them is 8 find the other number ठीक है जैसे suppose आप दो number की multiply करते है 2 multiply 6 आपने करा है तो वो आया है आपका 12 ठीक है दो number का product 12 है अगर आपको एक number उसमें से पता है मालने जो 2 number दिया हुआ है आपको पता है और यह वाला number आपको नहीं पता तो आप कैसे find करेंगे 12 divided by 2 2 6 are 12 तो आपको answer पता लग जाएगा other number की क्या होगा ठीक है तो उसी दरे से हमें यह question करना है the product of two number is 648 if one number of them is 8 find the other number other number find करने के लिए 648 divided by 8 करेंगे product of two number लिख लेंगे one number other number में हमें simple division करना है तो 648 को जब 8 में डिवाइट करेंगे answer आएगा other number is 81 और इस तरह से भी question को देते हैं the product of two number is कोई भी number दे दिया if one number of them is this find the second number तो other number की जगा आप क्या लिखेंगे second number Sam planted 75 trees equally in three rows यहाँ पर देखे if again equally word आ गया है जो क्या हमें पताएगा कि हमें question में क्या करना है division करना है how many trees did he plant in each row ठीक है each row यानि हर एक row का एक row का आपको पता करना है कि एक row में कितने plants होंगे number of trees total number of trees इस तरह से भी आप लिख सकते है number of rows 3 और trees planted in each row 75 divided by 3 तो 3 से 75 को divide करते है 3 2s are 6 1 5 as it is 3 5s are 15 तो हमारा answer यहां पर क्या हो जाएगा 25 तो Sam planted 25 trees in each row कहने का मतलब है हमारे पास 3 rows है और हर एक row में 25 25 25 25 इस तरह से trees है तो आप 25 को 3 बार प्लस करेंगे तो answer हमारा क्या हैगा 75 तो इस तरह से आप answer को अपने चेक भी कर सकते हैं नेक्स्ट कोश्चन है 968 apples are packed in 8 bags how many apples are there in each bag ठीक है इस इस बैग डिवाइड करना है तो 121 और एक बैग में उने कितने apples रखने हैं 121 apples are there in each bag thanks for watching kid sprite I hope मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसको like कीजेगा अपने friends के साथ share कीजेगा और आप इस चैनल पढ़ना है तो प्लीज चैनल को subscribe जरूर कीजेगा thank you bye bye